नमस्कार, आप देख रहे हैं capital TV Uttar Pradesh और मैं हूं युधिष्ठिर उपाध्याय। Uttar Pradesh में होने वाले विधानसभा चुनाव से पहले ही तमाम दलों ने अपनी अपनी तैयारियां तेज कर दी हैं। खासकर इस बार विपक्षी दल एक ही प्लान पर काम कर रहे हैं कि कैसे बीजेपी को सत्ता से बाहर किया जाए। इसलिए विपक्षी पार्टियां एक दूसरे से गठबंधन करने में जुटी हुई हैं। Samajwadi Party और Rashtriya Lok Dal के बीच गठबंधन होना तय माना जा रहा है। हालांकि अभी तक दोनों दलों की तरफ से इस बारे में संयुक्त रूप से कोई भी बयान जारी नहीं किया गया है। वहीं RLD के अध्यक्ष Jayant Chaudhary ने 2022 के विधानसभा चुनाव को लेकर अब बड़ा बयान दिया है और कहा है कि इस महीने के अंत तक गठबंधन के संबंध में फैसला कर लिया जाएगा।
जैसे कि आप ये घोषणा कर दें ताकि Uttar Pradesh ये तय करे कि Jayant Chaudhary पश्चिम में या फिर पूरे Uttar Pradesh में Akhilesh Yadav अलग अलग नहीं है।
नहीं, अलग नहीं है, औपचारिक घोषणा बाकी है, चंद ही दिनों में सारी चीज़ सार्वजनिक हो जाएंगी।
जयंत जी, क्या ये सही बात है कि टिकट या सीट ये घोषणा रुकी हुई है?
नहीं, ये चीज़ें तय तो करनी पड़ती हैं। वे भी जिम्मेदार हैं अपने पार्टी के कार्यकर्ता के प्रति, वे भी चाहेंगे कि उनके दल का जो है वर्चस्व बढ़े, मैं भी यही चाहूँगा। तो आपस में एक बीच का रास्ता हमें भी अपनाना पड़ेगा, लार्जर गोल को देखते हुए, बड़े लक्ष्य को देखते हुए, और वो भी यही कोशिश कर रहे हैं, मैं भी कर रहा हूँ।
ये घोषणा क्या आप कर सकते हैं अभी इस मंच से कि Jayant Chaudhary साथ आ रहे हैं, चाहे जो हो जाए?
नहीं, वो तो जब साथ बैठेंगे तब साथ घोषणा करेंगे।
तो फिलहाल अभी घोषणा होने में देरी लगेगी या फिर होगी नहीं?
नहीं होगी, थोड़ा इंतज़ार कीजिए। आज ट्रेलर दे रहे हैं आपके माध्यम से। <laughs>
फिर भी कब तक?
इस महीने के आखिर तक हम फैसला ले लेंगे और साथ मिलकर आपके बीच आएंगे।
असल में Jayant Chaudhary का यह बयान ऐसे वक्त में आया है जब राज्य में पिछले दिनों RLD और कांग्रेस के बीच गठबंधन की चर्चाएं तेज थी और माना जा रहा था कि दोनों ही दलों में चुनावी गठबंधन हो सकता है। हालांकि बाद में Jayant Chaudhary ने इसे अफवाह बताया था, लेकिन अब यूपी में Samajwadi Party के साथ गठबंधन के सवाल पर Jayant Chaudhary ने साफ कर दिया है कि नवंबर के अंत तक इस पर फैसला ले लिया जाएगा। वहीं Samajwadi Party के मुखिया Akhilesh Yadav ने RLD के साथ गठबंधन को लेकर तस्वीर साफ कर दी है, लेकिन आधिकारिक तौर पर अभी तक दोनों ही दलों ने इस पर कोई फैसला नहीं किया है और न ही जानकारी दी है। फिलहाल माना जा रहा है कि राज्य में सपा और RLD के बीच सीटों के बंटवारे को लेकर मामला फंसा है। एसपी प्रमुख Akhilesh Yadav RLD को ज्यादा सीटें देने को तैयार नहीं है, जबकि RLD ज्यादा सीटों की डिमांड कर रही है। जानकारी के मुताबिक Samajwadi Party RLD को यूपी चुनाव में दो दर्जन सीट दे सकती है, वहीं RLD ज्यादा सीट मांग रही है क्योंकि किसान आंदोलन का ज्यादा असर पश्चिम Uttar Pradesh में देखा जा रहा है और RLD का जनाधार इसी क्षेत्र में ज्यादा है। लिहाजा RLD किसान आंदोलन के जरिए खुद को स्थापित करना चाहती है। भले ही Jayant Chaudhary ने सपा से गठबंधन को लेकर ऐलान कर दिया हो कि, लेकिन संशय बरकरार है क्योंकि सीटों के बंटवारे को लेकर अभी भी पेच फंसा हुआ। देखते रहिए capital TV Uttar Pradesh. नमस्कार।